हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पर या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आज के दिन की बात करें तो सुबह यहाँ पे लगभग ग्यारह बारह बजे के आसपास एक इंपॉर्टेंट वीडियो आया था, इस वीडियो को जरूर देख लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो चलिए दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड यस दोस्तों, कल के दिन की बात करें तो बहुत सारे लोगों ने कमेंट सेक्शन में भी, इनफैक्ट उसके पहले भी बहुत सारे लोगों ने कमेंट सेक्शन में रिक्वेस्ट किया था, सर इस टॉपिक को जरूर यहाँ पे कवर करना, क्योंकि अगर देखा गया तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। डेफिनेटली आप सभी लोगों को पता है कि कभी भी कोई न्यूज़ आ जाती है तो मैंने आप लोगों को बताया दो चीज़ें रहती है। येस, एक रहता है ऑफिशियल न्यूज़, एक रहता है अनऑफिशियल, जिसको हम लोग रिपोर्ट के जरिए, सोर्सेज के जरिए ये चीज़ों को यहाँ पे बोल सकते हैं, न्यूज़ हम लोग को देखने को मिल रही है। सो ये जो रिपोर्ट के जरिए, सोर्सेज के जरिए जो खबर आती है, हम लोग उनके ऊपर ब्लाइंडली ट्रस्ट नहीं कर सकते, क्योंकि जब तक ऑफिशियल कोई खबर ना आ जाए हम कैसे उसके ऊपर भरोसा रखें, राइट। तो आप चाहो तो उसको अफवाह भी यहाँ पे बोल सकते हो, बट मार्केट ऐसा ही चलता है। आपको पता है रिपोर्ट के जरिए, सोर्सेज के जरिए जो खबर आती है वो यूजुअली एक्यूरेट होती है, हंड्रेड परसेंट तो कोई परफेक्ट तो होता नहीं है। सो दोस्तों पहले क्या हो गया कि यहाँ पे हम लोग को एक खबर देखने को यहाँ पे मिली जो रिपोर्ट के जरिए थी, एंड अभी हम लोग को ऑफिशियल खबर देखने को यहाँ पे मिली है। सो डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं इस वीडियो से आप लोगों को टोटली क्या हुआ था एंड क्या आगे होगा, क्या डरना चाहिए या नहीं डरना चाहिए, सारी चीज़ें आप लोगों को समझ में यहाँ पे आ जाएगी। सो स्टार्ट कर लेते हैं दोस्तों, कौन से सेक्टर से रिलेटेड हम लोग को यहाँ पे ये सारी चीज़ें देखने को यहाँ पे मिल रही है। तो दोस्तों खबर है यहाँ पे टेलीकॉम सेक्टर से रिलेटेड। टेलीकॉम में आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है दोस्तों कि 5G, 5G अभी हम लोगों को इंडिया में आते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सरकार ने भी इससे रिलेटेड अनाउंसमेंट किया था, जो जो टेलीकॉम वाली दिग्गज कंपनियां हैं उन्होंने भी इससे रिलेटेड अनाउंसमेंट किया था। एंड इसी मंथ में, जुलाई मंथ में ही 5G का ऑक्शन भी आप लोगों ने सुना होगा, इस शब्द को बार बार न्यूज़ चैनल के ऊपर भी, बिजनेस चैनल के ऊपर भी इसका बार बार जिक्र यहाँ पे किया जाता है। सो 5G से रिलेटेड अगर हम लोग बात करें तो आपको पता है यहाँ पे ऑक्शन रहेगा, तो बहुत सारे बड़े प्लेयर्स पार्टिसिपेट करते हैं। अभी नॉर्मली कौन पार्टिसिपेट करेगा तो हर किसी को पता है, jio तो ज़बरदस्त यहाँ पे आएगा ही आएगा। Then अगर हम लोग यहाँ पे बात करें नेक्स्ट, तो आप सभी लोगों को पता है भारती एयरटेल, इनकी तो यूजुअली डियोपॉली इन्हीं की तो यहाँ पे चल रही है। Then अगर हम लोग यहाँ पे बात करें vodafone idea के भी होने के चांसेस ज़्यादा है। हालांकि इससे रिलेटेड कुछ बातें मैंने आप लोगों को बताई थी कि यूजुअली सरकार ने पहले इनका स्टेक खरीद लेना चाहिए, तब जाके इन्वेस्टर यहाँ पे आएंगे तो इनको यहाँ पे प्रॉपरली पैसा मिलेगा, तब जाके इनका ऑक्शन में आना मतलब एक कुछ सेंसिबल बात यहाँ पे बन सकती है। ठीक है, अभी देख लेते हैं, अभी भी टाइम है इनके पास, कुछ न्यूज़ आ जाती है तो मैं कवर कर दूंगा। बट चलिए पकड़ लेते हैं Jio, Airtel and vodafone Idea, ये 5G के ऑप्शन के लिए यहाँ पे हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। पर दोस्तों यहाँ पे कहानी में ट्विस्ट आ गया और एक ऐसा नाम आ गया जिससे रिलेटेड अगर हम लोग बात करें हर चीज़ में हम लोगों को सारी चीज़ें देखने को मिल रहे हैं, एंड वो है दोस्तों adani जी। यस दोस्तों, adani जी से रिलेटेड भी हम लोग को यही न्यूज़ देखने को मिली एंड पूरे बाजार में हड़कंप मच गया डेफिनेटली, क्योंकि ये कोई ऐसे छोटे-मोटे कॉम्पिटिटर नहीं है, आप लोगों को पता है ये पूरा दमखम रखते हैं कि जिस बिजनेस में एंटर करे कॉम्पिटिटर को पूरी तरीके से ध्वस्त भी कर सकते हैं।
एंड इसके पीछे का मेजर रीज़न आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है, जो अगर आप चाहो तो यहाँ पे कमेंट सेक्शन में भी बोल सकते हो। एंड वो फैक्ट है, हर किसी को यहाँ पे पता है, राइट। मतलब बिजनेस शुरू भी नहीं किया बट फिर भी अगर वो बोल देते कि मैं ये बिजनेस करना स्टार्ट करूँगा तो भी वहाँ की नंबर वन कंपनी भी काँप सकती है, ऐसा भी हो सकता है, राइट। क्योंकि आप लोगों को जैसे मैंने बताया पॉलिटिकली वेल कनेक्टेड भी है। एंड देन अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो न्यूज़ के ऊपर मैं आना चाहूँगा कि Adani group confirm entry into telecom spectrum race. Yes, जैसे मैंने कहा ना आपको कि इससे रिलेटेड ऑप्शन हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। एंड इससे रिलेटेड अगर आप लोग न्यूज़ भी देखोगे, Adani in the fray for five G spectrum. So ये इसमें ऑप्शन में ये तीन प्लेयर के तो नाम थे ही। एंड adani ने जैसे ही इसका नाम, मतलब हम, अ, adani जी का नाम जैसे ही हम लोग को देखने को मिला, adani ग्रुप का नाम हम लोग को जैसे ही देखने को मिला, तो डेफिनेटली हड़कंप तो यहाँ पे मचने ही वाला था। सो चलिए इससे रिलेटेड कुछ और क्लैरिटी वाली चीज़ें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिली है। एंड अगर आप इन कंपनीज के शेयर होल्डर है, इन मतलब jio मतलब रिटेल, अ, रिटेल नहीं माफ़ कीजिएगा, Reliance jio, अ, Reliance के अंडर आता है, देन एयरटेल, एंड देन अगर हम लोग बात करें vodafone idea, राइट। अगर आपके पास, अ, इनके शेयर्स है तो डेफिनेटली आपको इसके बारे में पूरी जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि मैंने बार बार कहा है कि आप जिस शेयर में इन्वेस्ट करते हो उसमें तो आपका जानकारी होना चाहिए, प्लस आपका कॉम्पिटिटर क्या कर रहा है या फिर कोई नई, नई, नया कॉम्पिटिटर आ रहा है तो उससे रिलेटेड आपको चीज़ें पता होनी चाहिए, ठीक है। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि यहाँ पे लिखा है the Adani group lead by billionaire Gautam Adani announce on July ninth July, कल की हम लोग अगर हम यहाँ पे बात करें मतलब अभी के हिसाब से, that is has enter the competition for telecom spectrum, जो कि अभी तक हम लोग को पता है। बट ये देखिए क्या लिखा है, but its intention is not to be in the consumer mobility space. इसका अर्थ दोस्तों बहुत बड़ा है, आप सभी लोगों को यहाँ पे पता चल गया। ये जो आखिरी के तीन शब्द थे इन्होंने पूरा खेल बदल दिया। मतलब adani ने बोला है कि हम लोग यहाँ पे ज़रूर आएंगे, 5G में हम लोग ये ऑप्शन पार्टिसिपेट भी करेंगे, बट यहाँ पे हमारा इंटेंशन, यहाँ पे जो कंज्यूमर, कंज्यूमर मतलब यहाँ पे आम आदमी को जो यहाँ पे सर्विसेज प्रोवाइड की जाती है वो उसके लिए हम लोग यहाँ पे नहीं आ रहे हैं। तो फिर ये यहाँ पे 5G में क्यों पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो चलिए इसके बारे में भी हम लोग यहाँ पे पढ़ लेते हैं। आगे लिखा रहेगा द कंपनी सेड, आप देख सकते हैं ऑफिशियल बात है, the company said it would use the 5G spectrum if awarded in the open bidding to build a private network to support all its operation. तो ये रीज़न है दोस्तों, मतलब adani यहाँ पे एंटर करेंगे, 5G स्पेक्ट्रम से रिलेटेड ऑप्शन में पार्टिसिपेट करेंगे, राइट। एंड अगर यहाँ पे बात करें तो उनका इंटेंशन क्या है कि उनके खुद के जो, अ, बिजनेसेस है उनके लिए वो प्राइवेट नेटवर्क बनाना चाहते हैं, राइट। वो उनका कोई इंटरेस्ट नहीं है पब्लिक नेटवर्क बनाने से रिलेटेड फिलहाल। तो आगे जाके क्या होगा मुझे नहीं पता, बट फिलहाल तो उन्होंने कहा है कि पहले ये खबर हम लोग को देखने को मिली थी, मैं आपको वो भी दिखाना चाहूँगा, रिपोर्ट के जरिए खबरें आई थी, राइट। तो आप लोगों को वो सारी चीज़ें मैच यहाँ पे हो जाएगी। तो ये फाइनली अभी हम लोग को ऑफिशियली समझ में यहाँ पे आ गया कि वो पब्लिक में यहाँ पे सर्विसेज देना नहीं चाहते, वो प्राइवेट अपने, ये देखिए आगे लिखा हुआ है, इनके बहुत सारे बिजनेस है, पोर्ट का बिजनेस है, लॉजिस्टिक का बिजनेस है, पावर जनरेशन का बिजनेस है, ट्रांसमिशन का बिजनेस है, डिस्ट्रीब्यूशन का बिजनेस है, तो ये सारे बिजनेस है। एंड इससे रिलेटेड उन्होंने एक सुपर ऐप से रिलेटेड भी डेवलपमेंट किया है। तो ये सभी कुछ ज़बरदस्त तरीके से चलना चाहिए, इसके लिए वो यहाँ पे 5G के लिए यहाँ पे एंटर करना चाहते हैं। तो फिलहाल तो हम लोग को ये सारी चीज़ें खुद adani ग्रुप से ऑफिशियली देखने को यहाँ पे मिली है। तो हम लोग कह सकते हैं कि अगर आपके पास ये jio, एयरटेल या फिर vodafone idea अगर आपके पास शेयर है तो डेफिनेटली उन्होंने एक राहत की सांस ज़रूर ली होगी, जिसमें मैं भी आता हूँ। ऑब्वियसली अगर adani ग्रुप अगर इस सेक्टर में अगर पब्लिक सर्विस, अ, की अगर मैं बात करूँ, प्राइवेट नहीं बल्कि पब्लिक नेटवर्क के लिए आता, तो डेफिनेटली हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं दोस्तों बहुत ही बड़ा इंपैक्ट हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल सकता था। देन दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो उन्हीं के स्टेटमेंट है, कंपनी के ग्रुप के स्टेटमेंट है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। तो उन्होंने बताया कि 5G सर्विसेज से रिलेटेड हम भी हमारा यहाँ पे पार्टिसिपेशन, उसके लिए वो एप्लीकेशन देंगे, उनका भी अधिकार है, वो सारी चीज़ें उन्होंने बताई है। देन नेक्स्ट पैरा भी वही है जो अभी हम लोगों ने यहाँ पे देखा था कि बहुत सारी चीज़ें जैसे कि साइबर सिक्योरिटी, एयरपोर्ट से related, port, logistic, power generation, जो अभी मैंने आप लोगों को बताया उससे रिलेटेड ज़्यादा से ज़्यादा उसको सिक्योर करने के लिए खुद का प्राइवेट नेटवर्क रहेगा तो वो उनके ऊपर ज़्यादा अच्छा काम यहाँ पे कर पाएंगे, इसीलिए वो यहाँ पे क्या करना चाहते हैं, 5G नेटवर्क से रिलेटेड ये सारी चीज़ों में वो पार्टिसिपेट यहाँ पे करना चाहेंगे। देन दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये वाला रिपोर्ट है। यस, बहुत सारे लोगों ने कमेंट भी किया था, ये देखिए अर्लियर ये लिखा भी है यहाँ पे, अर्लियर एक रिपोर्ट के जरिए चीज़ें आई थी कि Adani group entry into the race to acquire telecom spectrum, ये यहाँ पे अगेंस्ट जा सकता है मुकेश अंबानी का jio एंड भारती एयरटेल के अगेंस्ट यहाँ पे जरूर जा सकता है ऑब्वियसली, बट यहाँ पे क्लियर हो चुका है, जैसे मैंने आप लोगों को शुरुआत में बता दिया कि उनका प्राइवेट नेटवर्क बनाने का इच्छा है, पब्लिक बिल्कुल भी नहीं। सो ये सारी चीज़ें हम लोग को कब देखने को मिलने वाली है तो आप देख सकते हैं, देखिए 26 जुलाई को ये सारी चीज़ें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलने वाली है। शायद से न्यूज़ चैनल पे भी ये सारी चीज़ें ज़रूर यहाँ पे कवर की जाएगी। 5G की अगर मैं बात करूँ तो आप लोगों को पता है 4G से वो कितना फास्ट है यहाँ पे। अगर रिपोर्ट के जरिए अगर हम लोग बात करें तो आप देख सकते हैं 10 टाइम्स मोर देन 4G हम लोग को देखने को मिलेगा। सो डेफिनेटली इससे क्या होगा, यस, इससे जो adani ग्रुप के जितने भी कंपनीज है उनका बिजनेस का जो एफिशिएंसी है वो हम लोग को इंप्रूव होते हुए देखने को मिलेगा। मतलब अगर आप इस वीडियो का क्रक्स निकालो कि इसका फ़ायदा, राइट, इसका फ़ायदा किसको होगा, तो adani ग्रुप के जितने भी शेयर्स है, adani एंटरप्राइज पकड़ लो, राइट, adani पोर्ट पकड़ लो, पावर पकड़ लो, ट्रांसमिशन पकड़ लो, राइट, adani ग्रीन, सभी जो इकोसिस्टम उन्होंने जितने भी कंपनीज खड़े यहाँ पे किए हैं, राइट, उनके लिए ये एक अच्छी खबर है। जैसे मैंने बताया था डायरेक्टली खबर नहीं उनके लिए, बट इनडायरेक्टली खबर है कि उन जो बिजनेस है उनका थोड़ा फास्ट चलना यहाँ पे शुरू हो जाएगा, वो हम लोगों को इससे रिलेटेड फायदा उठाते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं, डायरेक्टली नहीं बट इनडायरेक्टली सही। सो यहाँ पे वीडियो को क्लोज करने से पहले बस इतना ही कहना चाहूँगा कि Reliance से रिलेटेड अगर मैं बात करूँ तो डेफिनेटली जैसे मैंने शुरुआत में बताया कि थोड़ा सा अभी ओके लग रहा है यहाँ पे, क्योंकि अगर ये इतनी बड़ी न्यूज़ होती तो बहुत ही ज़्यादा झटका यहाँ पे खास करके भारती एयरटेल एंड सबसे बड़ी हालत तो vodafone idea की ही हो जाती फिर, राइट, क्योंकि फिर सरकार का मेन मकसद vodafone idea का बचाने का यही था कि डियोपोली ना होके कोई तीसरा प्लेयर रहना चाहिए। एंड अगर तीसरा प्लेयर खुद से ही आ जाता, मतलब adani जी अगर आ जाते, adani ग्रुप आ जाता, तो डेफिनेटली vodafone idea के बाद सरकार फिर देखते नहीं, शायद से ये पैसा भी मांगना शुरू कर देते जो इसका हम लोगों को जो ड्यूज से रिलेटेड चीज़ें देखने को मिली थी वैसे। सो सबसे ज़्यादा राहत की सांस तो vodafone idea ने यहाँ पे ली होगी, ऐसा भी हम लोग चाहो तो यहाँ पे बोल सकते हैं। सो आशा करता हूँ जितनी भी न्यूज़ थी, क्या ड्रामा यहाँ पे हुआ था पहले रिपोर्ट के जरिए, देन ऑफिशियल खबर क्या आई थी, ये सारी चीज़ें यहाँ पे मैंने कवर कर ली है। सो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो आप चाहो तो इसको लाइक एंड शेयर भी यहाँ पे कर सकते हैं। एंड डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया है दोस्तों तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में 25 वीडियो की list basic of stock market से रिलेटेड लेक्चर्स है वो आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगे। आपका नाम और कौन सा अकाउंट आपने यहाँ पे लिंक के थ्रू ओपन किया है ये मुझे कमेंट सेक्शन में प्रॉपरली मेंशन कर देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर ये सारे वीडियोस की लिस्ट आप लोगों को प्रोवाइड कर दी जाएगी। सो आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो जरूर लाइक एंड शेयर भी कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।